नमस्कार, rneducation में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम Sanskrit vyakaran पढ़ रहे थे और आगे हम छठा जो सूत्र है उच्चारण स्थान, वर्ण उच्चारण स्थान सूत्र के, तो वो है छठा नासिका अनु उच्चारण स्थान। इनके दो सूत्र हैं, नासिका अनुस्वार से अनुस्वार, अनुस्वार अ का उच्चारण स्थान नासिका होता है और दूसरा है य मंगण नाम नासिका। प्रत्येक वर्ग के पंचम वर्ण ञ, ञ, ण, न, म का उच्चारण स्थान नासिका भी होता है। इनका उच्चारण स्थान नासिका भी होता है। ध्यान रखना है कि प्रत्येक वर्ग के पंचम वर्णों के दो दो उच्चारण स्थान होते हैं, अर्थात ये वर्ण अपने मूल वर्ग के साथ भी बोले जाते हैं एवं नासिका से भी बोले जाते हैं। पहला स्थान हम मानेंगे इनका नासिका और दूसरा स्थान मानेंगे मूल वर्ग। विकल्प में कभी आ जाता है कि मूल वर्ग नहीं आता है तो नासिका बोलना पड़ता है। अब आगे देखिए सातवां सूत्र, एदै तो हो कंठ तालु, अदै तो कंठ तालु, ए ए ए ए, इसमें ए और ए लगा हुआ है। एदै तो कंठ तालु, ए ए, इन दोनों वर्णों का उच्चारण स्थान कंठ तालु होता है। क्या होता है? कंठ तालु होता है। जिस तरह से तथ्य दे रखा है, ए स्वर, ए स्वर देखिए कि ए और ई दोनों के मिलने पर, जिससे ए पहला कंठ, ई तालु, ए ओ ई कंठ तालु हुआ, इसलिए कंठ तालु का योग बनता है। अब आगे देखना है आठवां श्लोक, आठवां सूत्र है उदौ तो हो, उदौ तो कंठोष्ठ, ओ औ, इन दोनों वर्णों का उच्चारण स्थान कंठोष्ठ होता है। ओ, ओ स्वर देखिए कि ए और उ दोनों के मिलने से औ, ओ बनता है, तो कंठ और ओष्ठ दोनों के मिलने पर तो कंठोष्ठ हो गया। आगे देखिए नौवां सूत्र है वकारस्य दंतोष्ठम, वकारस्य दंतोष्ठम, व का उच्चारण स्थान है वो दंत और ओष्ठ दोनों से होता है। व, व होठ हिलते हैं और दंत में व, व दंत के सहारे होता है, तो इसलिए दंतोष्ठ इनका जो उच्चारण स्थान पड़ गया। तो आगे देखिए दसवां सूत्र, जिह्वामूल्यस्य जिह्वामूलम, जिह्वामूल्यस्य जिह्वामूलम, जिह्वामूलीय वर्णों यानी कि जिह्वामूल्यम क और ख और इसके आगे अर्ध स्वर लग जाए तो ये हो जाएगा जीवा जीवा मूल्यम का उच्चारण स्थान जीवा मूलम होता है, क ख ग। अब देखिए जीवा मूलम होता क्या है कि क और ख वर्णों से पूर्व जब अर्ध विसर्ग सदृश चिन्ह का प्रयोग कर दिया जाता है तो वहाँ उसे जीवामूलीय वर्ण मान लिया जाता है। अब आगे देखिए कि उच्चारण स्थानों की कुल संख्या क्या है। महत्व सवाल, उच्चारण स्थानों की कुल संख्या प्राचीन व्याकरणों के अनुसार हमारे मुख में उच्चारण स्थानों की कुल संख्या अठारह मानी, आठ मानी गई, सॉरी आठ मानी गई है। देखिए इस श्लोक के माध्यम से अष्टौ स्थानानि वर्णानुरः कंठः शिरस्थ था जीवामूलम च दंतश्च नासिकोष्ठौ च दातु तालु च, अर्थात निम्न आठ उच्चारण स्थान है। उर, उर जिसे बोलते हैं काकल, जो कंठ, कंठ के नीचे होता है काकल, कंठ, सिर, सिर को सिर है जिसे मूर्धा बोलते हैं, और जीवामूलम, दंत, नासिका, ओष्ठ और तालु। आगे देखिए महत्वपूर्ण ये है कि कर्ण क्या होता है। कर्ण का शाब्दिक अर्थ होता है साधन, और हमारे मुख में प्रयुक्त आठ दो उच्चारण स्थान होते हैं एवं इनके अलावा भी कुछ अंग ऐसे होते हैं जो उच्चारण करने में सहायता प्रदान करते हैं। इन सहायक अंगों को ही कर्ण कहते हैं। ये हमारे जिस तरह से अंग सहायक होते हैं उसी तरह से इसमें सहायक अंग होते हैं, वो कर्ण कहलाते हैं। ये सारे क्या है, कर्ण है। जैसे देखिए कि हमारे मुख के निम्न अंग कर्ण संज्ञक माने जाते हैं, जैसे जीवा, जीवा जीभ जिसे बोलते हैं, कोमल तालु और अध अधरोष्ठ और स्वरतंत्रिया। ये क्या है, चारों कर्ण माने जाते हैं। साथियों, हम प्रयत्नों के आधार पर वर्गीकरण जो वर्णों को किया गया है तो वो हम कल तैयार करेंगे। और चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट में लिख करके ज़रूर बताएं और अन्य दोस्तों के साथ या अन्य जिस तरह से सेकंड ग्रेड रीट की तैयारी कर रहे हैं और उनको ये वीडियो शेयर करें। धन्यवाद।
Subscribe, like, share and comment.